नमस्कार मैं हूँ विज्या और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट काप्टन बनने के लिए पारस छाबड़ा ने की सारी हदे पार घरवालों ने उड़ाई नियम कानून की धज्जियां बिग बॉस 13 में लगजरी का सामान वापस आने के बाद घरवाली कैप्टन सी टास्क में जुट चुके हैं बीते एपिसोड में बिग बॉस ने सभी घरवालों को मौका दिया था कि वो इस अपते कैप्टन बनने के लिए अपनी दावेदारी रख सकते हैं बिते एपिसोड में सदार शुकला और विशाल आदिति सिंग से घरवालों ने सभी अधिकार चीन लिया है लगजरी सामान वापसी के लिए घरवालों ने एक कदम उठाया था कैप्टन सी टास्क में सदार शुकला के ना होने से माना जा रहा था कि इस बार का ये टास्क बिना किसी लड़ाई जगडे के निपड़ जाएगा यह अलग बात है कि पारस चाबडा के होते हुए ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है संचालक होने की वज़़़़ से पारस चाबडा घर के किसी लिए सदस की बात नहीं सुन रहे है यानि की काफी ज़ादा मनमानी करते दिख रहे है और इसी वज़़़़़ से पारस पर सभी चिल्लाते नजर आ रहे है पारस को चीटर का भी टैग दे दिया गया है इतना ही नहीं समझाने के बाद भी पारस चापडा ने अपनी सबसे एच्छी दोस्त माहिरा शर्मा की भी बोलती बन कर दी पारस चापडा पर सभी घरवाले काफी चिलना आते नजर आए और सभी पारस से तूतू मैं मैं करते दिखे पारस चापडा जम कर छीना जपटी भी करते नजर आए जिसकी वज़े से आरती सिंग को भी चोट लग जाती है पारस की इस हरकत से सिधार शुकला पारस पर भड़क जाते हैं ये बात अलग है कि पारस को इन सब बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता पारस के मनमानी को देख कर रश्मी देशाई का गुस्सा सात्वे आस्वान पर पहुँच जाता है और यही वज़े है प्रोमो में रश्मी देशाई टास्क के दौरान जम कर तोड़ फोर कर तीन नजर आ रही है घर के बाकी सदर से भी पारस पर निशाना सात्ते दिखे तो यानि कि इस बार बिग बॉस के नए अपिसोड में दर्शोकों को जबरदस्त हंगामा देखने को मिलने वाला है फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही